वेलकम है दोस्तों यूटूब चैनल एक्सपोज अंदभक्त में तो एक बार फिर से हम आपके सामने अंदभक्तों की धुआ धार कुटाई वाली वीडियो लेकर आ चुके हैं तो वीडियो सुरू करने से पहले जो लोग अभी तक चैनल को सस्क्राइब नहीं किये वो चैनल के रॉकिट ठुस हो गए हैं वो दूसरों के कुतुम मिनार के लिए कानून बना रहे हैं योगी एंड धोंगी जी जब अपने हैंड पंप से पानी ना आ रहा हो तो दूसरे किसी का समस्टेबल नहीं बंद करवाया करते फसल खराब हो जाती है हां नहीं तो कि यह उत्तर परदेश के घंजेडी टकले साइंस में कितनी तरकी कर लिये बोलो देखो इतनी तरकी है रहे वाँ भी वाँ सुनो अब क्या तरकी की है यह बोलता है साइंस में मेरे को बहुत पता है यह कहता है कि हम मतलब मैं योगी अधित्य आत नाइट्रोजन को में बदल देंगे क्या बात है इसलिए तो हम कहते हैं कि मां कि आप गोबरों मुथ पी एक इतकम करो ठीक है ना बड़ा पस्ता होगे कसम से तुम बहुत रोगे उनके असु रोगे एक दिन तुम देखना अल्ला आफीज कौन है वो महापुरुष जिसकी पड़ाई अधूरी शादी अधूरी वादा अधूरा विकास अधूरा लेकिन फैटता है पूरा-पूरा अब बताओ जल्दी से कमेंट में है कौन है वो जन संख्या नियंतरण की बाते हो रही है देश में समस्या यह नहीं है अगर ऐसा होता तो चीन एक भिकारी मुल्क होता और नेपाल सबसे अमीर मुल्क समस्या यह नहीं है समस्या तो यह है कि खुजली कहीं और हो रही है और खुजाया कहीं और यह भारत है जनाब यहाँ और उड बेसलरी पहचान लेता है लेकिन अन्भक्तों की अन्भक्ती का यह आलम है कि साले अभी भी गधे को नहीं पहचान पा रहे हैं साले चमन चूतिया जाहिल कहीं के दुगुफा के पाइदा इस कहीं के असलाम अलेकुम भाई लोग आप सभी को इद मुबारक और यह तस्वीर देख रहे हो यह कहीं और की तस्वीर नहीं हमारे यूपी की तस्वीर है वो पुराना यूपी है और नीचे जो है वो नया यूपी है अब आप लोग यह मत कहना कि नहीं यह दुबाई है आप सभी ल लोगों ने एक नियूस सुनी होगी कि उत्तर पर्देस को भारत की नंबर 1 की स्मार्ट सिटी का दरजा दिया गया मैंने उस पर एक वीडियो भी बनाई जिसे आप लोगों ने बहुत जादा पसंद किया उस वीडियो में मैंने यह बताया था अत्तर पर्देस के अंदर बनारस को सबसे जादा हाई-टेक बनाया गया गय सब्से जादा सबसे जादा हाई-टेक बनाया गया है लेकिन गोरकपुर के अंदर योगी जी ने सब के घर के सामने प्रसनल स्विमिंग पूल बना के दिया है अफ़ादारी में अभी कुट्ते दूसरे इस्थान पर हैं पहले इस्थान पर अंदभक्त आ गए हैं पिट्रॉल 110 हो गया है सरसो का तेल 225 हो गया है लेकिन अभी भी कह रहे हमें तो लेना है मोदी जी का ही केला क्यों बहुत भक्तो साले चमन चूतिया जाहिलो भारत के अनिय यसस्ष्वी स्येम योगी आदित ना जी आपक जो आप से बात कहनी है आपने कहा है कि दो बच्चों परपार वारानी सरकारी तीन बच्चों परपार बच्राइण छीन ली जाएंगी जनी के दो से अधिख होंगे तो सरकारी वार्फ़ वत्त तो मुझे ये वादाई है क्या एक महिला एक वक्त में क्या एक ही बच्चा पैदा कर सकती है क्या उसके ट्वीन्स नहीं हो सकते हैं और ट्वीन्स क्या ट्वीन्स भी हो सकते हैं बलके चार चार बच्चों को इखटा महिलाएं जन्म दे सकती हैं उसी तरीके से एक न्यूज म कानून के मताबिक अभी ये कॉंस्टेबल कॉंस्टेबल तो रहेगा नहीं जबकि ना इसका ना इसकी पतनी का इसमें कोई दोस नहीं है क्योंकि इसने घोर अपराद किया है ना तीन बच्चे कब तक करोगे जुल्म सिरी मान बस करो वरना कहोगे तुम भी मुसलमान बस करो दुसमन कहेगा देखना हाथ अपने जोड कर अंग्रेज जैसे कहते ते सुल्टान बस करो जूट की दुकान सजाए बैठे हैं हिंदु को मुस्लिम से लड़ाए बैठे हैं और खुद को देश का चोकीदार बताने वाले देश में ही लूट मचाय बैठे हैं 55 साल से खुद को कुवारा बता रहा था फिर पताचला की साधी सुदा है और साथ साल से खुद को चोकीदार बता रहा है और फिर पताचला साला चोकीदार ही चोर है और पास साल से खुद को हरिस्चंद की आउलाद बता रहा है और अब पता चला साला जासूस भी है वा मोदी जीवा गजब के टोपी बहाँ जा बैठे हैं यार जिन बच्चों का दिमाग का विकास बच्पन में नहीं हो पाता वो बड़े होकर अंदभक्त बन जाते हैं अंदभक्तों की कमाई का जरिया आज मैं तुम्हें रियालिटी बताता हूँ अंदभक्तों की कमाई का नाकपूर से 20 पैसे में टूइट उठाते हैं और यूपी में 2 रुपर में बेच देते हैं मोती जी का भाशन ही मोती जी का शाशन है उन्होंने सारा समय सजने सवरने में ही वेश्ट कर दिया जब पूरा दुनिया कोरोना से लड़ने में लगी हुई थी तब मोती जी थाली और ताली बज़वा रहे थे क्या लॉकडाउन चुनाव के लिए हटवाया गया है और अमिशा जी की रेली के लिए देश में करोना के पेशन बढ़ रहे हैं दिन पर दिन और मोती सरकार ने अपनी सारे जिम्मधारी राजी सरकार के सर डाल दी है मोदी जी ने तो कहीं दिया है कि आत्मनेर पर बनो मतलब अपना अपना देख लो और भगतो खुश हो जाओ तुम तो पार्टी करो वर्ल्ड में नंबर वन पे आ गया है हमारा इंडिया भाईयों बहनों और उनके बहनोयों तुम लोग कहते हो मैं 20-20 लाग का सूट पहनता हूँ तुम लोग ये क्यों भूल जाते हो कि मैंने तुमको भी 15-15 लाग की टोपी पहनाई है क्यों मैं भगतो जाले चमच्चु दिया जाईरब आप लोगों को भी तो ये नियूज मिल गई होगी कि उत्तर परदेश भारत की नंबर वन स्मार्ट सिटी है जब मैं ये नियूज देखा न तो बड़ा अश्चर चकित हुआ सोचने पर मजबूर हो गया कि आकिर ये आवार्ड मिला कब किस को मिला कहा मिला किस ने दिया किस ने लिया दूसरे नंबर पर कौन आया कुछ नहीं पता जब मैंने इसकी परताल की तो सोसल मेडिया पर मुझे कुछ तस्वीरे मिले उत्तर परदेश के अंदर बनारस एक सहर है जिसको मोदी जी ने कहा था हमारी सरकार बनेगी तो हम उसको केटो बना देंगे तो वहाँ की कुछ तस्वीरे मेरे पास आई जो है यकीनन जो है मोदी जी ने स्मार्ट सिटी बना दिये ये देखिए ये सबके घरों के सामने स्वीमिंग बूल बना दिया गया है दूसरी तस्वीर ये देखिए जो है पानी में चलने वाली बाइक भी बना दी गई है किसरी तस्वीर आप स्वीमिंग का भी मज़ा ले सकते हैं जो देखिए मोधी जी हमारे स्वीमिंग कर रहे हैं तो ये कुछ तस्वीरें थी और दूसरे भाजपा सासित परदेश जो है न वो ज्यादा टेंसन न ले उनके परदेश में जब चुनाओ आएगा तो बिना कुछ किये उनको भी नंबर वन का आवार्ड मिल जाएगा क्योंकि मोधी जी हैं तो मुम्किन है रात दिन जुमलों की बारिस करने वाले साहब ने एक बात सक्त कही थी के रुपिया उसी देश का जीता है जिस देश का प्रदान मधरी जाहिल और मूर्ख नपुन सको 35 रुपाय पिट्रोल की चाहत में सरकार बदनने वाले नमूले आज 111 रुपाय प्रती लीटर पर चुप हैं कुछ नहीं बोल रहें इसे ही इतिहास में अंदभक्त कहा जाता है कर दो